हेलो दोस्तों, यहाँ पे आप देख रहे हैं Dr Bipin Kumar को और आज हम जो है क्रॉप्स के क्लासिफिकेशन करेंगे अकॉर्डिंग टू the जो family है उस family के अकॉर्डिंग हम आज क्लासिफिकेशन करेंगे, क्या उसके स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं, कौन-कौन से क्रॉप्स किस family के अंडर में आते हैं। तो पहला हम स्टार्ट करते हैं। पहला दोस्तों जो है वो है आपका poacae, इसको graminae भी बोलते हैं और अभी जो न्यू जो नेम चेंज किया गया है वो है poacae. इसको पहले graminae और बोलते थे लेकिन अभी poacae के नाम से जानते हैं। और आपसे बता दूं नियरली जो देखोगे आप ये जो यूबिक्यूटस जो family है मोनोकॉटिलिडन्स, जो, जो भी मोनोकॉटिलिडन्स होते हैं जिनमें कॉटिलिडन्स ओनली वन पाए जाते हैं, उनकी ये एक यूबिक्यूटस family है और इसको ग्रास की family से भी जाने जाते हैं। अगर इसमें देखोगे कि तो ग्रासेस मैक्सिमम आती हैं। आपका जो बाम्बू बांस है वो भी इसी के ग्रास family का ही है और जो नेचुरल ग्रास लैंड है उसमें मैक्सिमम जो प्लांट्स हैं वो इसके अंदर आते हैं। और जो स्पीसीज कल्टीवेट करते हैं हम लॉन में और पास्चर के लिए वो मैक्सिमम आपके इस graminae family के पार्ट हैं, इसलिए इसको ग्रास family भी बोलते हैं। That's why आप देख रहे होगे कि the letters are commonly refer to as a collectively as a grass family. और यहाँ पर आपको ये दिख रहा होगा ये एक फेलेरिस माइनर है, एक्चुअली इसको बोलते हैं गेहूं का मामा। ये भी वीट जो है आपका ग्रास family का जो we, wheat crop में आपको देख, देखोगे ये वीट से एसोसिएटेड वीड है। और poacae की सबसे ब्यूटी है कि देखोगे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट family है जो कि आपका इकोनॉमिकल family है, जो स्टेपल फूड प्रोवाइड करती है फॉर आवर डोमेस्टिक प्रोडक्शन के लिए। आपसे बता दूं, जैसे आप बात अगर हम करें फूड सिक्योरिटी का, तो फूड ग्रेन क्रॉप्स जो होते हैं ना उसमें आपका सीरियल प्लस पल्सेस, ये दो कंपोनेंट जो है उसके अंतर्गत आते हैं, फूड ग्रेन क्रॉप्स के अंतर्गत। तो ये उसमें एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है सीरियल्स में। अगर आप देखोगे यहाँ पे तो जो मेजर सीरियल्स हैं क्रॉप्स हैं, जैसे लाइक आपका मेज़ है, वीट है, राइस है, बार्ली है, मिलेट है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हैं जो कि इस poacae family के अंदर आते हैं। और इवन ये आप देखोगे मीट प्रोवाइड प्रोड्यूसिंग एनिमल्स के लिए ये काफ़ी यूज होता है, एज ए फीड के थ्रू रूप में यूज करते हैं। Most of the developed country जो हैं वो जो मेज़ का क्रॉप, मेज़ का कल्टीवेशन करते हैं स्पेशली वो फॉर the feed purpose के लिए करते हैं, जिससे कि वो मीट का प्रोडक्शन करते हैं। और इसको डायरेक्ट कंजम्पशन के लिए भी आप यूज कर सकते हो, जैसे ह्यूमन कंजम्पशन करते हैं, जैसे हम राइस और वीट का डायरेक्ट कंजम्पशन करते हैं एज ए सीरियल। और ये देखोगे जस्ट वन एंड हाफ आपका फिफ्टी वन परसेंट के करीबन जो है ऑल एनर्जी जो है ये प्रोवाइड करता है ग्रास family. और इसमें से जो मेजर है आप देखोगे twenty percent by wheat and Twenty percent by rice and twenty percent by wheat. Maize जो है आपका फाइव पॉइंट फाइव परसेंट है और रेस्ट ऑफ द सीरियल्स जो है सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट के करीबन है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है इसका एनर्जी सप्लाई में भी आप देखोगे इस family का। और इसके जो स्पेशल कैरेक्टर्स हैं अगर आप देखोगे तो स्टेम जो इसके होते हैं आपका ये स्टेम होता है जो कि हेलो होता है एक्सेप्ट एट नोड। जैसे मैं आपसे एग्जांपल दूं, आप देखोगे इसके जो नो स्टेम ऐसे होगा, यहाँ पे नोड, यहाँ पे नोड, फिर ये ऐसे होगा। तो जो ये पोर्शन आपका होता है वो हेलो होता है और ये नोड है, ये आपका यहाँ पर गांठ होती है, ये हेलो नहीं होता है, ये टाइट होता है, ये फील्ड होता है। लेकिन ये जो आपका इंटरनोड पोर्शन होता है ये पोर्शन हेलो होता है, ठीक है। तो ये इसके स्पेशल कैरेक्टर्स हैं। और, और देखोगे जो नैरो लीव्स हैं वो टू रैंक सिस्टम में अल्टरनेटिवली बॉर्न होती हैं। यहाँ पर जैसे जो बॉर्न होगी तो ये क्या है, इसको पूरा कवर कर लेगी, तो इसको लीफ सीथ बोलते हैं। इस पोर्शन को ये कवर कर लेगी तो इसको बोलते हैं लीफ सीथ, जो कि आपका स्टेम को कवर कर लेती है। फिर आपका एक नैरो ऐसे लीफ होगा, ठीक है। फिर उसके बाद एक यहाँ बॉर्न होगा। तो इन रैंक सिस्टम में ये ऐसे होते हैं। और एक पूरा का पूरा जो है आपका क्या है कि जो इंटरनोड पोर्शन है वो लीफ सीथ के द्वारा ये कवर होता है। तो आप देख सकते हो lower portion of the each leaf encloses the stem forming the leaf sheath, जो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। और इसकी जो स्पेशल कैरेक्टर है ना कि जो कहते हैं हम कि ग्रेजिंग के लिए काफ़ी पास्चर के लिए क्यों यूज होता है, देखोगे the leaf grow from the base of the blade and adaptation allowing to cope up with the frequent grazing. हम बार बार जो फ्रीक्वेंट ग्रेजिंग एनिमल करता है ना एनिमल के द्वारा, तो ये क्या है कि बे, नोड बेस से आपका जो है लीव्स जो है इमर्ज करता है। तो ये एक तरह से एडाप्शन स्ट्रेटजी है जो कि बार बार लीव्स आते रहते हैं और ग्रेजिंग के लिए यूज होता है। दैट्स वाई इसको पास्चर। और उसके बाद जो दूसरी हम बात करेंगे वो है फेवेशी या leguminacae family. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है फूड ग्रेन क्रॉप्स के इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू से। आप देखोगे मैंने जैसे बात किया सीरियल और पल्सेस दो मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हैं किसमें, आपके फूड ग्रेन क्रॉप्स के। तो दूसरी family जो है फेवेसी लेग्यूमिनेसी, जो कि कॉमनली नोन है, जो इसको पल्स family भी बोलते हैं। देखोगे legume, pea, bean family and काफ़ी इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट होता है। जैसे आपका जो भी पल्स हैं वो इसी family के अंदर आते हैं। और इसकी एक स्पेशल कैरेक्टर्स देखोगे, जैसे अगर आपका ये कोई मान लो ये आपका लीफ है और ये आपका पेटियोल है, ठीक है। तो यहाँ से एक स्मॉलर अपेंडेज आपका निकलेगा, उसको बोलते हैं स्टीपल ऑफ लीफ, ठीक है। वो ऐसे अपेंडेज होगा और ये जब पेयर में निकलते हैं तो आप देख सकते हो इसको बोलते हैं And when the pair of lateral appendages is known as, इसको स्टिपुलस बोलते हैं, और जो कि आपका प्रेजेंट होता है, और इसलिए इसको स्टिपुलेट लीफ भी कह सकते हो। यहाँ पर दो आपके uh, ऐसे अपेंडेजेस निकल जाएंगे, इसको बोलते हैं स्टिपुल्स, और इस टाइप के प्लांट को स्टिपुलेट लीफ भी कह सकते हो, स्टिपुलेट। और आपका बेस्ट एग्जांपल जो है आपका हिबिस्कस है। और जो विदाउट लीव्स विदाउट स्टिपुलस होते हैं उसको बोलते हैं एक्सी एक्सिट्यूपुलेट। और आपका बेस्ट एग्जांपल मैंगो है एंड ऑल मोनोकॉट्स हैं, जो आपको दिखेगा कि उसमें ऐसा लीफ के पास जो है, ये जो लीफ रहेगा आपका, इसके जो ये पेटियोल है यहाँ पर कोई ऐसा अपेंडेज आपको नहीं दिखेगा, तो इसको बोलते हैं एक एक्सिट्यूपुलेट, जो कि बेस्ट एग्जांपल आपका मैंगो एंड मोनोकॉट्स है। और मैं आपको यहाँ पर एक दिखा देता हूँ, जैसे आप देखोगे ये मैंने बोला ना ये पेटियोल है और ये इस दो अपेंडेजेस निकल गए हैं, इसको स्टिपुलस बोलते हैं। सो ये इस टाइप का आपको कैरेक्टर्स दिखेगा मोस्ट ऑफ the legumes के जो लीव्स होते हैं उनके बेस पे ऐसा होता है। और ये आपका जो ग्राम का आपको देख देख सकते हो एक बेस्ट एग्जांपल, यहाँ पर जो अपेंडेजेस निकले हुए हैं। So these are the stipulates leaves इनमें बॉर्न होते हैं। और इस family में आप देखोगे बहुत ही Important crops लाइक आपका ग्लाइसिन मैक्स सोयाबीन इसी के अंदर आता है, फैसियोलस बीन जो है इसके अंदर आता है, सी पाइसम सटाइबम जो है पी आपका इसके अंदर है, उसका सेसर एरिटिनम चिकपी इसी के अंदर है, मेडिकेगो सटाइवा अल्फा अल्फा, अरेकिस हाइपोजिया है, पीनट है, सम सिल्कुआ भी इसके अंदर आते हैं। और और ये ग्लाइसीराइजा ग्लेब्रा एक है आपका, लिकोर राइस बोलते हैं, लिकर राइस बोलते हैं, ये भी आपका इसी के अंडर में आता है। और कुछ ऐसे भी हैं जो वीडी पेस्ट की तरह हैं, जैसे in the rest of the part of the world पाए जाते हैं, जैसे आपका साइटिशस इसको पैरिसस है, ये ब्रूम्स बोलते हैं। एंड रोविनिया स्यूडो अकेसिया है, ब्लैक लोकस्ट बोलते हैं इसको। यूलेक्स यूरोपियसस, यूलेक्स यूरोपियस इसको बोलते हैं गोरसे। एंड प्यूरेरिया मोन्टाना आपका कुर्ज बोलते हैं, भी इसी के अंदर है। और a number of the lupins also come under this Fabaceae या leguminacae family. और इसको फेबेसी क्यों बोलते हैं कि आप देखोगे एक ये डिफंक्ट जीन होता है जिसको फेबा में पाया जाता है, इंक्लूडेड इन विसिया। तो term faba come from the Latin appear to simply means the bean. Bean जैसे फेबा जो फैसियोस बल्गेरिस ये सब जो है बीन्स जो होते हैं उनके फेबा एक जीनस है, उसमें डिफंक्ट जीन होता है। तो that's why जो आपका फेबा है वहाँ से आया, एक लैटिन वर्ड है। एंड Leguminosae is the older name जो कि अभी भी स्टिल कंसिडर किया जाता है valid and refers to the fruit of these plants which are called legume. और जो इस लेग्यूमिनेसी जो इस family के फ्रूट जो आपका फ्रूट होता है उसको बोलते हैं आपका लेग्यूम। तो that's why इसको लेग्यूमिनेसी बोलते हैं। तो ये थे something about the Fabaceae and Leguminosae family. उसके बाद हम तीसरी जो family की बात करेंगे वो है सोलिनेसी, और इसको नाइट शेड्स भी बोलते हैं। Many member of this family, इनका एक स्पेशल कैरेक्टर होता है, इनमें एल्कोलाइड्स पाए जाते हैं, but some are very highly toxic. But many आप देखोगे इसके कल्टिवेटेड हैं, जैसे आपका टोमेटो की बात करें, पोटैटो की बात करें, एग प्लांट है, बेल है, चिलीज है, पीपर है, ये कि हम यूज करते हैं as a food. But many of the other जो इसके प्लांट्स होते हैं उनमें काफ़ी एल्कोलाइड्स पाया जाता है, प्रोटीन, और वो काफ़ी हाईली टॉक्सिक होते हैं। But still we are using to consume this as a food, जैसे टोमेटो, पोटैटो ये सब हैं। और the family ये जो देखोगे ये बिलोंग करती है ऑर्डर सोलेनेल्स और the in the asteroid groups and class Magnoliopsida जो कि डाइकॉटिलेडोनस है। एंड uh, इसका नेम जो है Solanaceae derive from the genus Solanum, जो कि जीनस सोलेनम से लिया गया है। उसका मतलब the night shade plant के जीनस से लिया गया है सोलेनम। और ये भी माना जाता है कि the name may come from the perceived resemblance of the certain solanaceous flowers जो होते हैं वो सन की रे की तरह रिजेम्बलेंस होती हैं, इट्स रे की तरह, that's why इसको सोलेनेसी बोलते हैं। And at least this one species of Solanum is also known as the sunberry. तो कुछ ये भी माना जाता है कि जो सन की रेस का जो एक स्ट्रक्चर होता है, इसके फ्लावर का रिजेम्बलेंस होता है, that's why इसको सोलेनम बोलते हैं, सोलेनेसी। अब बात हम करेंगे जो फोर्थ family है वो है कुकुरबिटेसी, इसको कुकुरबिट्स बोलते हैं। और the guard family, जो भी बिट्स होते हैं गार्ड family है, जैसे betel gourd, bottle gourd, bitter gourd, sponge gourd, ये सब इसी के अंडर आते हैं। जो भी गार्ड क्रॉप्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, वो इसके अंदर आते हैं, इसको कुकुरबिट्स होते हैं। And the genus name come from the classical Latin word cucurbita means gourd, उसको बोलते हैं, that's why इसको गार्ड family बोलते हैं। और जो, जो कि देखोगे मोस्ट ऑफ जो इसकी family होते हैं इन this are annual vines होते हैं, जो कि आप देखो क्रीप करके क्रीपिंग नेचर का होता है, थ्रू वाइन्स जो होते हैं वो क्या है, कहीं पर क्रीप करके चढ़ जाते हैं। आप देखोगे लत, लताओं के रूप में ये चढ़ने लगते हैं, वाइन्स होते हैं। बट सम आर वुडी होते हैं, कुछ वुडी लेनैश होते हैं, जैसे थॉर्नी श्रब्स होते हैं, जैसे, और ट्री भी होते हैं, डेंड्रो डेंड्रोसाइकोस जो है वो आपका ट्री है, कुछ ऐसे भी एग्जांपल हैं इसमें। लेकिन जो कि मैक्सिमम है आपको देखोगे family are annual vines होते हैं, जो कि क्रीप करके कहीं पर भी दीवारों पर भी चढ़ जाएंगे। और इनकी स्पीसीज में आप देखोगे having large yellow and white flower होते हैं, जो इसके स्टेम हो गए हैरी हैं एंड पेंटांगुलर, और जो टेंड्रिल होता है प्रेजेंट होता है 90 एंगल पर at the leaf petioles at the node. जैसे आपका ये मान के चलो ये अगर उसकी लीफ है और ये पेटियोल है तो वहाँ से एक टेंड्रिल निकलेगा जस्ट 90 एंगल पर, जो कि जिसके सहारे ये क्या है क्लाइंब करती है, चढ़ किसी को पकड़ लेती है, दीवारों को पकड़ लेगी या किसी प्लांट को पकड़ लेती है। और leaves are exstipulate alternate simple palmately lobed और पाल्मेटली कंपाउंड हो सकते हैं। जैसे पाल्मेटली लोब की अगर हम बात करें तो जैसे इस तरह के ये मान लो पे, पेटियोल है और जो लीव्स है वो आपका इस तरह से हो सकता है, ठीक है। और पामेटली कंपाउंड की अगर हम बात करें तो इसका स्ट्रक्चर जो आपको रहेगा वो इस तरह से रहेगा। जैसे ये मान लीजिए ये है, ये लीव्स जो है कंपाउंडेड होंगी एक जगह पे और ये आपका ऐसे पेटियोल होगा, तो आइदर it may be lobed, इस तरह पेटियोल होगा। इस ये है आपका लोब्ड का है। और फ्लावर्स जो होंगे आपके यूनिसेक्सुअल हैं विथ मेल एंड फीमेल, जो flower on the different part of plant, जिसे डायोशियस बोलते हैं, on the same plant monoecious. और जो फीमेल फ्लावर है हैविंग द इंफीरियर ओवरीज, और जो इसके फ्रूट होते हैं वो मॉडिफाइड बेरीज उसको बोलते हैं, उसका नाम है पीपो। तो this was something about the cucurbitaceae family. उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। अब हम बात करेंगे malvaceae family की। ये family estimated to have 240 genera and 4225 इसमें स्पीसीज हैं। और इकोनॉमिकल जो क्रॉप्स हैं जैसे ओकरा है, कॉटन है, ककोआ है एंड डुरेंस हैं, इसके अंदर आते हैं। और कुछ इसके अंतर्गत आपको ऑर्नामेंटल्स भी मिल जाएंगे, जैसे एलेशिया है, हिलॉक बोलते हैं, मालवा है, मालो मैलो बोलते हैं, लवाटेरा है जिसको ट्री मैलो बोलते हैं, एच वेल एस टीलिया जिसको लाइम और लिंडन आपका ट्री बोलते हैं। और इसकी एक स्पेशल खासियत है आपको इसमें प्रेजेंस ऑफ द जिसको टाइल सेल भी बोलते हैं, ट्राइकोमेटस नेक्टरीज बोलते हैं, और इसके इन्फ्लोरेसेंस को बोलते हैं बाई कलर यूनिट। और इसकी लीव्स जो होते हैं आप देखोगे पामेटली लोब्ड होगा या पामेटली कंपाउंड हो सकता है, आप पामेटली वाइंड हो सकता है। और इसके फ्लावर की अगर हम देखेंगे कॉमनली बॉन्ड डिफ, डिफिनिट हो सकता है और इनडिफिनिट एक्सिलरी इन्फ्लोरेसेंस हो सकता है। और which are often reduce to a single flower. आप देखोगे इसके इन्फ्लोरेसेंस एक डिफिनिट पैटर्न में या तो बॉन्ड हो सकता है या इनडिफिनिट पैटर्न में बॉन्ड यहाँ पर बॉन्ड होता रहेगा और ग्रोथ होता रहेगा, और फाइनली ये सिंगल फ्लावर में रिड्यूस होता है। But may also be a cauliflorous हो सकता है, अपोजिटिव फ्लावर्स होता है एंड टर्मिनल हो सकता है। इस टाइप के फ्लावर्स होते हैं इसमें। और इसके जो फ्रूट्स हैं ऑफन लोकोली सीडल कैप्सूल होते हैं जो कि डेहिसेंट नेचर का होता है। व्हेन जब ये मैच्योर हो जाएंगे तो ऑटोमेटिकली ये फ्रूट फट जाते हैं और सीड जो होता है डिस्पर्स हो जाता है आपका, जैसे ये दिया हुआ है। और ये भी हो सकता है कि सीजो कार्पल्स भी हो सकते हैं, जैसे कि उसमें दो ही लोब्स होंगे जिसमें दो कार्पल्स होंगे, और जैसे आपका ये होगा कार्पल्स और ये पहले तो एक दूसरे से चपके रहते हैं, फिर बाद में फट जाते हैं जब मैच्योरिटी आती है और सीड का डिस्पर्सल हो जाता है इसमें से। और और नट टाइप के हो सकते हैं। तो इसमें self pollination is often avoided by means of protandry. Protandry means androecium जो होता है पहले मैच्योर हो जाता है और इसकी वजह से सेल्फ पॉलिनेशन इसमें अवॉइड होते हैं। और मोस्ट जो स्पीसीज होते हैं वो है इंटमोफिलस होते हैं, मीन्स पॉलिनेशन जो है इंसेक्ट के द्वारा होता है। तो ये स्पेशल कुछ कैरेक्टर्स थे अबाउट देम आपका malvaceae family. अब हम बात करते हैं ब्रेसिकेसी family की, जिसको क्रूसीफेरी भी बोलते हैं। और ये मीडियम साइज है, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट इसमें family है, जो कि फ्लावरिंग प्लांट्स मोस्ट ऑफ जो मस्टर्ड है इसमें आता है, रैपसीड एंड मस्टर्ड इसी के अंदर है, इसका बेस्ट एग्जांपल है। कैबेज जो family है इसी के अंडर में है। जो मोस्ट ऑफ द प्लांट जो होते हैं हर्बेशियस नेचर होते हैं, सम आर श्रब्स होते हैं with simple and although sometime deeply incised. Alternatively जो सेट लीव्स होता है विदाउट स्टिपुलस, मीन्स जैसे मैंने बोला था आपको कि लीफ ये मान लीजिए है तो जो इसका पेटियोल है यहाँ पर अपेंडेजेस नहीं होते हैं इसमें, जो कि आपका मैंने बताया था किसमें, जो leguminacae family है उसमें ये अपेंडेजेस होते हैं, तो विदाउट स्टिपुलस होता है। और इन लीफ रोजेट, और कह सकते हो कि लीफ जो है आपका एक इन द रोजेट फॉर्म में होगा, वो काफ़ी विंटर में ग्रीन रहते हैं, ओनली फ्यू पोर्शन आपका जो होता है वो येलो होना स्टार्ट होता है। एंड टर्मिनल इन्फ्लोरेसेंस होगा, मीन्स जो प्लांट है इसके टर्मिनल पार्ट्स पे इन्फ्लोरेसेंस होगा। इन्फ्लोरेसेंस है क्या, आपका एक अरेंजमेंट होता है फ्लावर का, एक ग्रुप ऑफ फ्लावर्स होते हैं उसको इन्फ्लोरेसेंस बोलते हैं। Without brackets and containing flower with four free sepals and four free alternatively petals, four free sepals और फोर अल्टरनेटिवली पेटल्स होते हैं, two short and four longer free stamen होते हैं। And a fruit with seed in row divided by a thin wall, जिसको बोलते हैं सेप्टम। जो इसका फ्रूट आप देखोगे, जैसे ये है इसका फ्रूट, ये मान लीजिए इसको सिलिकुआ बोलते हैं, तो इसमें एक थिन लेयर होती है और इधर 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 सीड जो है दोनों अरेंज होते हैं और ये बीच में एक थिन लेयर होता है, उसको बोलते हैं सेप्टम। और the family contain the cruciferous vegetable include species such as आपका ब्रेसिका ओलेरेसिया है, ब्रोकोली है, कैबेज है, कॉलीफ्लावर है, केल है, कोलगार्ड है, ये सब आपके इसके अंदर आते हैं। और आपका जो कॉमन रेडिश है वो भी इसी के अंदर है। और मोसिया रस्टिकाना जिस है भी इसी के अंदर आता है। और कुछ कट फ्लावर हैं जैसे स्टॉक है, उसको मैथियोला बोलते हैं, वो भी इसी के अंदर है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो आपका मॉडल ऑर्गेनिज्म जिसको हम बोलते हैं, ऑर्गेनिज्म जैसे अरेबिडोप्सिस थैलियाना थैलक्रिस बोलते हैं, वो भी इसी आपका ब्रेसिकेसी family का है। तो ये थे समथिंग अबाउट द आपका ब्रेसिका family. उसके बाद जो हम बात करेंगे वो asteraceae family की, जिसको कंपोजिटी भी family बोलते हैं, और इसको कॉमनली रिफर्ड एज एस्टर, डैसे या कंपोजिट और सनफ्लावर family, जो सनफ्लावर की family बोलते हैं। और इसकी एक बहुत ही स्पेशल कैरेक्टर क्या होती है, आप देखो कि कैपिचुला पाया जाता है, स्यूडो स्यूडेंथिया जिसको बोलते हैं। तो डेंस हेड जो है फ्लावर्स होता है जिसको कैपिचुला बोलते हैं, बहुत ही स्पेशल कैरेक्टर है इसका, और सनफ्लावर family इसको बोलते हैं। और आप देखोगे इसमें क्या है कि surrounded by a involucral ट्रैक्ट्स जो होते हैं ये सराउंडेड होते हैं, जैसे आपका ये ऐसे है, ये ऐसे ऐसे चारों तरफ से ट्रैक्ट से सराउंडेड रहेगा। और जब आप दूर से देखोगे फ्रॉम ए डिस्टेंस, इस capitulum appears to be single flower, तो आपको ये दिखेगा कि ये जो है एक सिंगल फ्लावर है, ऐसे आपको अपीयर होगा। और इसकी जो नेम है Asteraceae came from the type of genus Aster, from the ancient Greek word है जिसका मीनिंग स्टार होता है, स्टार की तरह आपको ये दिखेगा, उससे asteraceae family का ये नेम आया because of ये जो स्टार लाइक दिखता है, star like form of the जो इसके इन्फ्लोरेसेंस होते हैं, ग्रुप ऑफ द फ्लावर ऐसे अरेंज होगा कि आपको दूर से दिखने पे स्टार एक सिंगल फ्लावर दिखेगा, तो उससे इसका नाम asteraceae रख दिया गया और इसको सनफ्लावर family भी बोलते हैं, याद रखिएगा। अब इसके बाद हम बात करते हैं chinopodeace, इस chinopodeace family का। और आपसे बता दूँ कि इसके लीव्स हैं सिंपल और मोस्टली अल्टरनेट होते हैं, समटाइम इस अपोजिट हो सकते हैं। और अगेन कह रहा है दे नेवर पोसेस स्टिपुलस, जो मैंने ऑलरेडी बता चुका है what is the stipulous leaf, तो इसमें स्टिपुलस नहीं होता है ये इसका लीफ। और इसका क्या क्या हो सकता है, या तो फ्लैट हो सकता है या टीरेट हो सकता है। And their shape is extremely variable with entire और टूथेथ मार्जिन। आप देखोगे इसके लीफ जो है आपका ऐसे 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 होगा, ये टूथेथ शेप होता है। और उसके बाद आप देखोगे कि some species leaves are reduced to the minute minute scale, बहुत छोटे छोटे हो जाते हैं। And Amaranthaceae is a family of flowering plant commonly known as the Amaranthus family. आपसे बता दूं chinopodeace जो है सब family है आपका किसकी, amaranthaceae की, और refers to its type of the genus Amaranthus, इसे इसका amaranthaceae पड़ा। और इसके फ्लावर आप देखोगे कि काफ़ी सॉलिडेटरी ऊपर होता है, ऐसे ऐसे अरेंज होगा, aggregate in the cymose and spike and panicles कर सकते हैं। And typically perfect bisexual flower होते हैं। एंड एक्टिनोमार्फिक, आप कह सकते हो एक्टिनोमार्फिक होते हैं, मीन्स इक्वली आप दो लॉन्गिट्यूडनल से डिवाइड करोगे तो इक्वली दो पार्ट में डिवाइड हो सकते हैं, जैसे आपको यहाँ पर दिया हुआ है। It can be divide into two equal half by two or more plane, जैसे आप देख सकते हो ये फ्लावर है actinomorphic flower. Some species have a unisexual flower and uh, bracts and bracteoles are either herbaceous or scarous. तो ये थे something about the Chenopodiaceae and the Amaranthaceae family के बारे में। और अब हम बात करते हैं यूफोरबिएसी का। इसमें आपका कैस्टर जो है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है एंड टॉपिका, ठीक है। एंड लीफ जो है अल्टरनेट होते हैं, सेल्डम अपोजिट होते हैं विथ स्टिपुलस। इसमें बताया, जैसे मैं बताया था कि ना स्टिपुलस जो पेटियोल के पास जो वहाँ पर दो अपेंडेजेस होंगे, इसमें ये लीफ होगा जो।
ठीक है, यहाँ पर होते हैं स्टूप्लस बोलते हैं। They are mainly simple but some compound and always palmate and never pinnate. Palm की तरह होगा, मतलब पंजा जैसे होता ना आपका, जैसे आपका हाथ का पंजा है उस टाइप का इसका लीफ होगा। नेवर पाइनेट, फेदर, फेदरी नहीं होता। पाइनेट का मतलब फेदरी, फेदरी नहीं होता। स्टिपुलस में भी रिड्यूस टू हेयर, जो स्टिपुलस जो होता है, जो मैंने ये बताया था, ग्लैंड्स जो निकले होते हैं वो हेयर और ग्लैंड्स की तरह होंगे, स्पाइंस होंगे। In succulent species are some time absent, जो सकुलेंट होते हैं समटाइम वो उसमें नहीं भी रहेगा, ठीक है। द प्लांट मोनोसियस हो सकता है, डायोसियस हो सकता है। Symmetry flowers are unisexual with the male and female flowers usually on the same plant. जब सेम प्लांट पे ही है तो उसको मोनोसियस बोलते हैं। मेल एंड फीमेल पार्ट जो है different part, different parts of the plant एक ही प्लांट पे हो तो उसको मोनोसियस बोलते हैं। अब बात करते हैं कॉन्वोल्वुलेसी की। और कॉन्वोल्वुलेसी आपसे बता दूँ, बाइंड वीड, मॉर्निंग ग्लोरी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीड है, फील्ड बाइंड वीड बोलते हैं उसको, उसको उस family के नाम से बोला जा सकता है, बाइंड वीड और मॉर्निंग ग्लोरी family इसको बोल सकते हैं। Is a family of 60 genera, more than 1650 species are mostly herbaceous vines. याद रखें इसमें भी वाइन्स होते हैं, ये पकड़ के आपका किसी पे क्रीप करके चढ़ सकता है, क्रीपिंग एबिलिटी होती है। And but also as a tree, shrubs, herbs and also include the sweet potato. आपका स्वीट पोटैटो बहुत ही इंपॉर्टेंट इस Major crops है, जो ट्यूबरस क्रॉप है, जो, जो इसकी कॉन्वोल्वुलेसी के अंदर में आता है। और सबसे बड़ी family इसकी देखोगे कि ये बेस्ट एग्जांपल है कि इसकी जो लीव, जो फ्लावर्स होगा वो आपको फनल शेप में दिखेगा, ठीक है। जो इसका फ्लोरल फार्मूला है, है the 5 sepals, 5 fused petals and 5 epipetalous stamens होते हैं, stamens fuse to the petals, ठीक है। And 2 part of the syncocarpous and superior gynoecium पाया जाता है। And the fruit can be capsule, berry, nut and all contain only 2 seeds per 1 locules. 1 ovary में 2 सीड्स इसमें पाए जाते हैं। तो स्पेसिफिक क्राइटेरिया फनल शेप इसका जो आपको दिखेगा, फ्लावर्स दिखेगा, और ट्यूबरस क्रॉप है, स्वीट पोटैटो बहुत ही आपका इसमें एक बेस्ट एग्जांपल है। अब बात करते हैं हम एपीएसी और अम्बेलिफेरेसी family. मोस्टली एरोमेटिक जो फ्लावर प्लांट हैं वो इसके अंदर आते हैं। जीनस एपियम से इसको लिया गया है, दैट्स वाई इसको नो बोलते हैं Apiaceae. And commonly known as a celery और carrot and parsley family, simply as a Umbelliferous. और इसके अंदर आप देखोगे जो इम्पोर्टेंट जो प्लांट्स हैं, जैसे अजवाइन है, अनगेलिका है, एनीश है, एसफोटिडा है, कैरवे है, कैरेट है, सिलरी है, चेरविल्स है, कोरिएंडर है, क्यूमिन है, दिल है, फेनल है, लोगावे हैं, कॉउ पार्सली है, पर्सली है, पर्सनीप है, सी होली एज वेल एज सिल्फियम है। Plant whose identified unclear and may be extinct, but ये जो आपके कुछ प्लांट्स हैं इसमें जो कि अभी अनक्लियर हैं और मे बी एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, लेकिन आप देखोगे कि जो इसमें मोस्टली है एरोमेटिक जो प्लांट्स हैं वो आते हैं और ये उनके काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है अजवाइन है, ये सब उसके अंदर वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि ग्रो किए जाते हैं। उसके बाद हम एलियसी family की बात करें एलियसी family, ये जो आपका एलियसी family है जो कि पेरेनियल हर्ब्स होता है, और इसकी देखोगे जो लीफ है ग्रो फ्रॉम द बल्ब, जो बल्ब होते हैं आपका वो है ग्रो वहाँ से करता है, जैसे ओनियन है आपका, लहसुन है, ये सब इसके अंदर में आते हैं। And the leaves vary from the flat to the circular, आपको तो इसके लीफ फ्लैट भी हो सकते हैं, जैसे लहसुन में फ्लैट होता है, बट इन द ओनियन देखोगे आप सर्कुलर होता है। And hollow with parallel veins running along with along the blades, and leaf have a onion like और गार्लिक लाइक सेंट when the crust. जब आप इसको क्रश करोगे तो एक अजब सा सेंट आएगा इसके लीफ से। The flower are clustered in a umbel at the top of the flower stem. आप देखोगे कि इसका फ्लावर जो है लीव्स के ऊपरी पार्ट जो होता है आपका यहाँ पर स्पॉन होगा as umbel. Sometime the flower are replaced by the small bulb that can be reproduce as vegetatively. और कभी कभी फ्लावर्स जो होता है कि एक बल्ब का फॉर्म कर लेगा, उसको एज ए वेजिटेटिव मीन्स आप प्रोपोगेट भी कर सकते हो। The flowers are continue actinomorphic, radically symmetrical, have both pollen bearing and ovule bearing part उसमें होता है। The sepal and petals are similar in the appearance, they are six stamen होते हैं, वन स्टाइल होता है। The ovary is composed of three carpels, जो उसकी ओवरी होती है थ्री कार्पल्स होते हैं। The fruit are dry capsule containing black seeds में होता है। दे मे बी विंग्ड, हो सकता है कि उनमें विंग्ड हो जिससे कि डिस्पर्सल में उनको हेल्प होगा। The family was formerly included in the broadly identified Liliaceae family. तो तो ये सब थे कुछ स्पेशल कैरेक्टर एलिएसी family का। तो आप याद रखिएगा इसके लीफ जो होते हैं सर्कुलर, राउंडेड या फ्लैट भी हो सकते हैं, जैसे कि आपकी लहसुन में होता है, ओनियन में राउंडेड होता है, फ्लावर्स जो होता है टॉप पे होगा, बल्ब से ये निकलता है। तो ये कुछ इसके स्पेशल कैरेक्टर थे। अब बात करते हैं हम जिंजिबरेसी family की, जो कि जिंजर इसमें आता है। और member of the family are small herbaceous plant होते हैं with distinct leaves with the basal sheath, basal sheath होगा that overlap the form of pseudo stem. आप देखोगे कि एक दूसरे पर जो सीथ हैं वो रैप कर, करने लग कर जाती हैं, तो एक फॉर्म कर लेता है आपका, ये सीडो स्टेम बोलते हैं। स्यूडो स्टेम एक्चुअली वो स्टेम होता नहीं है, लेकिन स्टेम की तरह दिखता है, क्योंकि कई लीव्स के जो सीथ हैं वो आपस में ओवरलैप कर जाते हैं। फ्लावर्स क्या है, the plant either self supporting और एपिफाइटिक हो सकता है, जो सेल्फ सपोर्ट होता है या तो किसी पर डिपेंड होगा। Flower are hermaphrodite means perfect flowers हैं, मेल एंड फीमेल दोनों होते हैं। The usually the strongly zygomorphic, indeterminate cymose inflorescence and subtended by the conspicuous and spirally arranged brackets. The perianth is composed of two whorls, a fused tubular calyx and a tubular corolla with one lobed uh, longer larger than other two. और फ्लावर्स में दो स्टेराइल स्टेमेंस होते हैं and fuse to form a petioloid leaves and have only one sterile One fertile stamen, only one fertile stamen होता है। और इसमें देखोगे ओवरी है इंफीरियर होती है and topped by the two nectaries and stigma is funnel shaped होती है। तो something this was about Zingiberaceae family. आपको देखोगे इसमें स्यूडो स्टेम पाया जाता है, जो शीथ होते हैं ओवरलैप्ड होती हैं, ये सेल्फ सपोर्टिंग हो सकता है या एपिफाइटिक हो सकता है, ठीक है। और फ्लावर जो है हर्माफ्रोडाइट होते हैं और स्ट्रांगली जाइगोमॉर्फिक, और जो साइमोस इन्फ्लोरेसेंस है वो डिटर्मिनेट होता है। और इसमें जो आपका स्टेमन्स हो जाए फ्यूज होते हैं, जो दो जो है आपका देखोगे स्टेराइल स्टेमन होते हैं और वन फर्टाइल स्टेमन होता है, ठीक है। और जो आपकी ओवरी स्टिग्मा है वो है आपकी फनल शेप में होती है। तो this was something about the different family and their description. I tried my best to explain. Hope ये उम्मीद करता हूँ कि ये आप लोगों के लिए कुछ लेवल पर हेल्प करेगी। तो कैसा था वीडियो, इसको फीडबैक बॉक्स में ज़रूर लिखना और क्या इंप्रूवमेंट कर सकते हैं हम और उसको भी बताना। कैसा लगा वीडियो लाइक करना, अपने दोस्तों में इसको शेयर करना।